हेलो गाइस, आज हम couple of cuckoos के एपिसोड 58 को एक्सप्लेन करने वाले हैं। लास्ट एपिसोड में हमने देखा था sachi Hiro के साथ रहने चली गई थी और nagi, erika और Ai बस तीन ही लोग घर में बचे थे। और अब nagi अपने रूम में स्टडी करने की कोशिश कर रहा था, पर उसे sachi के ख्याल आ रहे थे कि शायद sachi इस टाइम भी Hiro की समस्या बढ़ा रही होगी और या फिर उसके पेरेंट्स की। और फिर वो पैर हिलाने लगता है और कहता है, क्या sachi ने हमारे पेरेंट्स को बताया कि वो श्राइन में रह रही है? और फिर वो सोचता है, मॉम तो काम में बिजी होगी, मैं डायरेक्ट sachi से पूछ लेता हूँ, जल्दी आंसर मिल जाएगा। और वो अपना फोन उठाने लगता है, पर Ai उसे रोक देती है और कहती है, दोबारा फोन के पीछे पड़ गए, तुम्हें पढ़ाई पे फोकस करना चाहिए। nagi कहता है हाँ हाँ। और अब नीचे का सीन आता है और Ai फालतू की बकवासें कर रही थी। वो कहती है, आखिर में इसे फिलियल लव कहते हैं। और आगे वो अपने फोरहेड पे इशारा करते हुए बोलती है, मुझे ऐसा फील होता है जैसे यहाँ पे कुछ प्लेटोनिक हो। erika अपने टैबलेट में कुछ देख रही थी और वो कहती है, क्या तुम थोड़ी देर के लिए चुप हो सकती हो? Ai उससे सॉरी बोलती है और अब वो क्लॉथ्स को फोल्ड करते हुए कहती है, nagi स्टडी पे फोकस नहीं कर पा रहा है, वो बस sachi के बारे में ही सोच रहा है। erika कहती है, तो तुम कहना चाहती हो कि मैं फर्स्ट आ सकती हूँ? Ai कहती है नहीं। वो बोलती है, इसमें कोई डाउट नहीं है कि nagi कुछ ही टाइम में अपने स्टडी मोड में वापस आ जाएगा, प्रॉब्लम तो Hiro की साइड से है। दूसरे शब्दों में nagi को डेट करने के लिए Hiro को उससे टेस्ट में हारना होगा और ये उसके लिए किसी शेम से कम नहीं है। और यहीं पे होती है sachi की एंट्री। Ai बताती है, अगर Hiro हार गई तो वो बोल सकती है कि sachi का ध्यान रखने की वजह से वो स्टडीज पे फोकस नहीं कर पाई और वो इसी को अपना एक्सक्यूज बनाएगी। अगर वो ऐसे ही सिंपल तरीके से हार जाती तो सब समझ जाते कि ये उसने nagi को डेट करने के लिए किया है, पर sachi की वजह से अब वो इस बात पे पर्दा डाल सकती है। और erika रोते हुए बोलती है, मैंने तो डायरेक्ट यही सोचा था कि वो टेस्ट जीत कर sachi को मुझसे और nagi से दूर कर देगी। और Ai कहती है, मैं इस बात को डिनाई नहीं कर सकती, मतलब ऐसा भी हो सकता है। और अब Hiro के श्राइन का सीन आता है और sachi Hiro की जगह काम कर रही थी और Hiro बैठी हुई पढ़ रही थी और वो sachi से कहती है, तुम्हारे दिमाग में कुछ चल रहा है क्या? वो कहती है, बेटर यही होगा कि तुम्हारी लापरवाही मेरी नजर में ना आए। sachi शौक होते हुए कहती है, मैं कर रही हूँ। और Hiro कहती है, कहीं तुम अभी से ही nagi को मिस तो नहीं कर रही? sachi का फेस लाल हो जाता है और वो कहती है, नहीं मैं नहीं कर रही। और Hiro कहती है, मैं बता सकती हूँ, वहाँ nagi भी तुम्हारे बारे में ही सोच रहा होगा और इसीलिए फर्स्ट प्लेस तो मैं ही आऊंगी। sachi हैरान होकर कहती है, साइकोलॉजिकल वेलफेयर। और Hiro कहती है, जीतने के लिए ये जरूरी है। और sachi कहती है, तुम nagi को डेट करना चाहती हो ना, तो फिर फर्स्ट क्यों? Hiro बुक बंद करती है और उसकी तरफ उंगली करते हुए जोश में कहती है, मैं nagi को डेट करना चाहती हूँ और मैं फर्स्ट भी आना चाहती हूँ, मैं दोनों ही चाहती हूँ। और sachi हंसने लगती है और Hiro कहती है, इसमें इतना हंसने वाली क्या बात है? sachi कहती है, तुम कितनी लालची हो। वो कहती है, तुम स्मार्ट हो पर तुम इडियट भी हो। और Hiro की बोलती बंद हो जाती है। और अब nagi का सीन आता है और हम देखते हैं कि Ai ने उसके फोन को डब्बे में रखकर लॉक कर दिया है और nagi मन में बोल रहा था, फोकस nagi फोकस, ये sachi के बारे में सोचने का टाइम नहीं है, Hiro और मेरे एक साथ होने का फ्यूचर लाइन पे लगा है।
ये मेरा लास्ट चांस है। और तभी erika आती है और जोर से बोलती है, nagi. और nagi बुरी तरह डर जाता है और कहता है, अब क्या हुआ? और erika कहती है, हम चीटिंग क्यों नहीं कर लेते? nagi हैरान होते हुए कहता है, हम नहीं कर सकते। erika कहती है, ये अजीब है। वो कहती है, जब पूरे टेस्ट का मतलब ही यही है कि हमारी अंडरस्टैंडिंग को टेस्ट किया जाए तो हमें तो अपनी बेस्ट एबिलिटी से क्वेश्चंस का आंसर देना चाहिए। तो सबसे बढ़िया तो यही होगा ना कि हम आंसर देख ले। और nagi अपना सर पकड़ते हुए कहता है, प्लीज मुझसे यूनिवर्स और लाइफ के क्वेश्चंस के आंसर के बारे में मत पूछो। और erika टेबल पे बुक्स बिछा देती है और nagi सोचता है, ये मेरे रूम में आकर क्या करने की कोशिश कर रही है। वो सोचता है, क्या erika मेरे साथ पढ़ना चाहती है? और फिर उसे erika की बात याद आती है जब उसने कहा था कि वो फर्स्ट आना चाहती है। और वो सोचता है, erika ये सब बस Hiro और मेरे रिलेशनशिप के बीच में आने के लिए कर रही है, मुझे इसके अलावा दूसरा कोई रिलेशन नहीं दिख रहा। और erika उससे पूछती है, तुम्हें बाकियों को छोड़कर सबसे ज्यादा एक पसंद होगी ना, मुझे बताओ। और nagi सॉरी कहकर बोलता है, वो Hiro है। और erika कहती है, मैं सब्जेक्ट्स की बात कर रही थी। और nagi चिल्लाते हुए कहता है, मैथ। और nagi फ्रस्ट्रेट हो रहा था और erika कहती है, ओके मैं समझ गई। और वो वहां से चली जाती है और nagi हैरान हो जाता है। और erika गेट के बाहर खड़ी होकर कहती है, अच्छा तो nagi को मैथ पसंद है। और अब रात हो चुकी थी और nagi बेड पे बुक्स का ढेर लगाकर पढ़ रहा था और कह रहा था, फाइनली अब मैं कंसंट्रेशन के साथ पढ़ सकता हूँ। और तभी Ai बोलती है, तुम श्योर हो? nagi शॉक हो जाता है, ये कहाँ से आ गई? और Ai बोलती है, तुम स्टडी पे कंसंट्रेट नहीं कर पा रहे हो, इसका रीजन ना ही sachi है और ना ही बार बार erika का बीच में आना, इसके अलावा कुछ और रीजन है, है ना? nagi कहता है, तुम्हें कैसे पता? Ai कहती है, मैं तुम्हारी चाइल्डहुड फ्रेंड हूँ, मुझे सब दिखता है। वो कहती है, मैं तुम्हारा फेस देखकर ही बता सकती हूँ, ये मेरे लिए कोई नई बात नहीं है। और nagi को पसीने आ रहे थे और वो बोलता है, तुम सही कह रही हो, मैं बेवकूफ हूँ, मैं जा रहा हूँ Hiro को सब कुछ बताने। और nagi के जाने के बाद Ai कहती है, nagi तुम बस स्ट्रेट टू द पॉइंट हो और मुझे तुम्हारी यही बात पसंद है। वो बोलती है, तुम्हारी यही ऑनेस्टी तुम्हें एक वंडरफुल फ्यूचर देगी। और इधर रास्ते में जाते हुए nagi Hiro को मैसेज करता है कि मुझे तुमसे कुछ बात करनी है, क्या हम मिल सकते हैं? Hiro मान जाती है। और इधर erika पढ़ते पढ़ते टाइम देखती है और कहती है, ओ क्रैप, मैंने नोटिस ही नहीं किया, इतनी रात हो चुकी है। और वो थोड़ा सा दरवाजा ओपन करके बाहर देखती है और बाहर सन्नाटा छाया हुआ था। और erika आराम से नीचे उतरते हुए बोलती है, लगता है nagi पहले ही सो गया। और वो स्माइल करते हुए कहती है, तुम्हारी इस इग्नोरेंस की वजह से तुम फर्स्ट नहीं आ पाओगे। और Ai बोलती है, ऐसा नहीं है, nagi बाहर गया है। erika शॉक हो जाती है और कहती है, इतनी रात में वो कहाँ गया? Ai कहती है, Hiro के घर गया है उसे सच बताने के लिए। और अब हम nagi और Hiro को श्राइन के स्टेयर्स पे बैठे हुए देखते हैं और Hiro पूछती है, तो तुम्हें किस बारे में बात करनी थी? और nagi कुछ बोलने का ट्राई कर रहा था पर उसे समझ नहीं आ रहा था कि वो कैसे बोले। और Hiro कहती है, क्या तुम्हें कोई प्रॉब्लम है जिसको सॉल्व करने में तुम्हें मेरी हेल्प चाहिए? nagi कहता है हाँ। Hiro कहती है, erika के बारे में? nagi कहता है नहीं। और ऐसे ही कहते हुए Hiro sachi और Ai दोनों के बारे में पूछती है पर nagi कहता है नहीं। और फिर Hiro हंसते हुए कहती है, तो मेरे बारे में? nagi कहता है हाँ। और वो कहता है, मैं तुम्हें हमेशा से लाइक करता हूँ, भले ही मैंने तुम्हें टेस्ट में हराने के बाद कन्फेस किया पर तुमने एक्सेप्ट नहीं किया। Hiro कहती है हाँ। और आगे nagi बोलता है, और जब हम श्राइन के स्टैम्प्स कलेक्ट कर रहे थे, जब हम पहली बार डेट पे गए थे और जब हमारा सीक्रेट बाहर आया था और जब हम एक साथ होटल रूम में थे और जब मैं तुम्हें भगा कर ले गया था, वो कहता है मैं हेल्प तो नहीं कर पाया पर मैं हमेशा से तुम्हें ही पसंद करता हूँ। Hiro कहती है हाँ। और nagi कहता है पर जब Ai ने मुझसे कन्फेस किया, जो कि मेरी लाइफ में पहली बार किसी ने मुझे कन्फेस किया था, जब मैंने sachi का सच जाना कि वो मेरी सिस्टर नहीं है और जब erika को हम दोनों के बीच के फीलिंग्स का रियलाइज हुआ तो मुझे रियलाइज हुआ कि मैं नहीं कह सकता मेरे दिल में जो तुम्हारे लिए फीलिंग्स है वो लव की वजह से है या फिर मैं बस तुम्हें एज अ पर्सन और एज अ राइवल पसंद करता हूँ। और वो चिल्लाते हुए कहता है मुझे नहीं पता और यही बात मुझे खाए जा रही है। और nagi खड़ा हो जाता है और Hiro कहती है शांत हो जाओ nagi. और nagi कहता है पर फिर भी मैं अभी भी तुम्हारे चैलेंज के लिए तैयार हूँ। और आगे वो कहता है मुझे नहीं पता जिस पर्सन को आप लाइक करते हो उसके साथ जाने में आपको उत्सुकता होती है या नहीं, आपके फीलिंग्स की उबार फटने लगती है या नहीं, पर मैं बहुत एंग्शियस हूँ। और Hiro कहती है तो तुम्हारा मतलब, और nagi उसकी तरफ देखते हुए कहता है इस सभी सिचुएशन के बाद भी क्या तुम मेरे साथ डेट पे चलना चाहोगी? और Hiro बिल्कुल शॉक हो जाती है और फिर उसकी आंखों से आंसू आ जाते हैं। वो अपना फेस नीचे करती है और आंसू पोंछते हुए बोलती है तो तुम पूरे कॉन्फिडेंट हो कि तुम मुझे हरा दोगे? और nagi कहता है हाँ। और आगे वो कहता है इतना पथेटिक होने के लिए और इतनी लेम बातें करने के लिए सॉरी। और आगे वो बोलता है अगर मैं ये नहीं बताता तो मैं पढ़ाई नहीं कर पाता, मेरा ध्यान बस इन्हीं बातों पे आता रहता। और Hiro उसके गले लग जाती है और nagi हैरान हो जाता है पर उसका फेस लाल भी हो रहा था। और Hiro कहती है मैं समझ गई। वो बोलती है हम दोनों के ही फियांसेस हैं राइट, पर इसके बावजूद डेट पे जाना, तुम्हें पता है ये कैसा होता होगा। वो कहती है ऑब्वियसली ये तुम्हें एंग्शियस कर रहा होगा। और आगे वो बोलती है तुम जानते हो मैं नहीं चाहती कि कोई तुम्हें मुझसे छीन ले, मुझे लगा था कि अगर मैंने तुमसे कन्फेस नहीं किया तो कोई और तुम्हें प्रपोज कर देगी और तुम्हें अपना बना लेगी और इसीलिए मैंने तुम्हें प्रपोज किया था। और अब वो nagi से पूछती है तो क्या ये लव है या मैं बुरी तरह हारी हुई हूँ, मुझे खुद नहीं पता, मुझे लगा तुमने ये सब कुछ जानते हुए मेरा चैलेंज एक्सेप्ट किया था। और अब वो हंसते हुए बोलती है सॉरी मैंने तुम्हें अकेले चिंता में डाल दिया और मैं ये नोटिस भी नहीं कर पाई। और nagi कहता है ये तो मैं, और तभी sachi दोनों के बीच आ जाती है और दोनों को एक दूसरे से अलग करके कहती है आज के लिए इतना बहुत है। और अब sachi स्माइल करते हुए कहती है मैंने तुम दोनों की बातें सुनी कि तुम श्योर नहीं हो कि ये लव है या नहीं, तो मैं यही समझ रही हूँ कि ये कभी होगा भी नहीं। और nagi कहता है ये सब अभी स्टार्ट होगा। और sachi हैरान होकर कहती है मतलब तुम दोनों डेट पे जा रहे हो? और nagi कहता है इसीलिए हम ये टेस्ट पे छोड़ रहे हैं कि हम डेट करेंगे या नहीं। Hiro कहती है हाँ। और sachi हैरान होकर चिल्लाते हुए बोलती है तुम दोनों की प्रॉब्लम क्या है? और अब nagi और Hiro एक दूसरे के आमने सामने होकर जोर से बोलते हैं। nagi बोलता है अब बस हमें आगे बढ़ते रहना है। आगे वो बोलता है मैं डेफिनेटली इसे जीतने वाला हूँ। Hiro कहती है नहीं जीतूंगी तो मैं ही। और sachi कहती है बहुत रात हो चुकी है थोड़ा धीरे बोलो। और अगले सीन में हम nagi को अपनी स्टडी डेस्क पे पढ़ते हुए देखते हैं। वो बोलता है, ये पेन मेरी डेस्टिनी लिखेगा। और फिर हम चारों को इस लास्ट पैनल में देख सकते हैं जिसमें nagi, Hiro और erika अपनी स्टडी में लगी हुई थी और sachi श्राइन के काम संभाल रही थी। और यहीं पे ये एपिसोड एंड होता है। तो नेक्स्ट एपिसोड में हमें फाइनली टेस्ट के रिजल्ट मिल जाएंगे। पूरी स्टोरी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, video पसंद आई हो तो लाइक करें। जल्दी मिलते हैं एक और धमाकेदार video के साथ, जब तक के लिए बाय बाय।